दोस्तों नमस्कार, आज आपको एक अपराध कथा के बारे में बताते हैं। एक ऐसी अपराध कथा जिसमें एक आदमी ने साढ़े साढ़े सैंतीस करोड़ रुपया हड़पने के लिए एक आदमी की जान ले ली, उसकी हत्या करवा दी और उसके बाद खुद भी अपराधी बन गया। उसको ये पैसे भी नहीं मिले और वो कानून के शिकंजे में कसा गया, माने कि वो पकड़ा गया। तो इससे एक सबक तो ये मिलता है कि अपराध करने वाला चाहे जितना सोच समझ कर शातिरपने से अपराध करे, लेकिन उसका अंजाम यही होता है कि अंततः उसकी पोल खुलती है और वो पकड़ा जाता है और फिर उसके कानून के तहत कार्रवाई होती है, यानी कि उसे जेल ही जाना होता है। यानी कि अपराध का जो अंजाम है वो बुरा ही होता है, चाहे उसको जितने सोच विचार कर शातिर तरीके से किया जाए, बचना नामुमकिन ही होता है। तो इसका एक सबक ही है। दरअसल हुआ क्या कि कि साढ़े सैंतीस करोड़ रुपए को हड़पने के लिए एक शख्स ने साजिश रची और अपने हमशक्ल को कोबरा सांप से डसवा कर मरवा दिया और फिर उसने क्लेम किया कि जो है उसे ये पैसे मिल जाएं। लेकिन इसमें बीमा कंपनी को शक हुआ और उन्होंने पुलिस से दोबारा जांच करवाई तो पूरा मामला फर्जी आया और इसमें चार लोग पकड़े गए, जिसमें मुख्य आरोपी भी है। तो हुआ ये कि अमेरिका में रहने, अमेरिका में 20 साल रहने के बाद प्रभाकर भीमाजी वाघचौरे, जिनकी उम्र चौवन साल है, जनवरी में भारत लौटे और अहमदनगर, महाराष्ट्र के अहमदनगर ज़िले के राजूर गांव में बस गए। इन्होंने 22 अप्रैल को राजूर थाने को सरकारी अस्पताल से सूचना भिजवाई कि प्रभाकर भीमाजी बाघचौरे की मौत हो गई है। तो इसकी जांच के लिए अस्पताल में पुलिस पहुंची तो वहां पुलिस कांस्टेबल को बताया गया, एक प्रवीण नामक व्यक्ति ने बताया कि वह बाघचौरे का भतीजा है और ये जो शव है ये बाघचौरे का है, यानी प्रभाकर भीमाजी बाघचौरे का है। दरअसल ये प्रवीण ही प्रभाकर भीमाजी बाघचौरे था, जो अपने आप को मृत घोषित करने के लिए अपने हमशक्ल को सांप से डसवा कर मरवा दिया था। तीन लोगों को इस साजिश में उसने शामिल किया था। इसके अलावा प्रवीण के अलावा जो है राजूर निवासी हर्षद लाहमगे ने भी ये पुष्टि की कि हाँ ये जो है बाघचौरे ही है और इसकी मौत हो गई है। पुलिस ने शव का अंतिम संस्कार करने के लिए सौंप दिया, मेडिकल रिपोर्ट करवा के दे दिया और मेडिकल रिपोर्ट में बताया गया कि बाघचौरे की मौत सांप डसने से हुई थी, तो वो इन्होंने करवाया ही था, हम शक्ल को कोबरा सांप से डसवाया ही था, तो इसलिए उस रिपोर्ट में वो चीज़ आनी ही थी।
इसके बाद इन्होंने बीमा की रकम को पेश करने के लिए दावा किया, लेकिन अमेरिकी कंपनी को शक हुआ। अमेरिकी कंपनी को शक इसलिए हुआ कि बाघ चौरे 2017 में अपनी पत्नी की बीमा राशि हासिल करने के लिए इस तरह का नाटक रच चुका था और उस समय भी ये सफल नहीं हो पाया था। इसलिए बीमा कंपनी को शक हुआ कि हो न हो इसने इस बार भी इस तरह का नाटक रचा हो और अपनी मौत का नाटक रच के ये बीमा राशि हड़पना चाह रहा हो। तो इसलिए उस बीमा कंपनी ने संबंधित थाने की पुलिस को फिर से इसकी विस्तार से जांच करने के लिए, गहनता से, गंभीरता से जांच करने के लिए निवेदन किया। तो उसके बाद पुलिस ने फिर इसकी गहनता से जांच की तो वो खुद ही आश्चर्यचकित रह गई कि जब उसके सामने यह आया कि जो प्रवीण नामक व्यक्ति ने बताया था कि बाघ चौरे मर गया सांप काटने से, वो खुद प्रवीण वही बाघ चौरे है, वही प्रभाकर भीमाजी बाघ चौरे है। और उधर जांच में ये भी पता चला कि हर्षद लहमगे ने, जिसने पहले प्रवीण के मरने की बात की थी, तो उसने कह दिया कि जो प्रवीण है उसकी अब कोरोना से मौत हो गई है, लेकिन उसकी मौत हुई नहीं थी। तो पुलिस ने उसकी बाघ चौरे के मोबाइल की कॉल डिटेल लिखवाई तो वो चलती मिली, तो उस पर लगातार बात हो रही थी। तो फिर पता चला कि अस्पताल में खुद को प्रवीण का जो शख्स बताया था वो बाघ चौरे ही निकला, पुलिस को पकड़ में आया। पुलिस को ये भी पता चला कि इनने बाघ चौरे ने अपने तीन जो लोगों को इसमें शामिल किया था उनको पैंतीस पैंतीस लाख रुपया देने का वादा किया था और उसके चक्कर में उन्होंने यह अपराध किया कि एक बेकसूर व्यक्ति को मार डाला और इस तरह ये अपराध के दलदल में फंस गए। आरोपियों ने बताया फिर पुलिस को कि उन्होंने पहले बाघ चौरे के हमशक्ल के किसी एक गरीब आदमी की तलाश की, वो उसका नाम भी है नवनाथ यशवंत अनाप, और उसे जबरन एक सुनसान जगह पर ले गए और सपेरे को भी ले आए थे। सपेरे ने जो है कोबरा सांप से उसको डसवा दिया तो वो मर गया। उसके बाद उसकी लाश बाघ चौरे के घर लेके पहुंचे और एम्बुलेंस बुलवाए, पुलिस बुलवाए और ये फिर उस आगे का ड्रामा रचा कि बाघ चौरे मर गया और इन्होंने उसकी पहचान कर ली और इस तरह मृत्यु प्रमाण पत्र मिल गया जब प्रभाकर भीमाजी बाघ चौरे को, तो इन्होंने बीमा का क्लेम किया। फिर कंपनी को शक हुआ और उसके बाद उसने जांच के लिए कहा और ये सारे लोग पकड़े गए, चारों लोग अब सलाखों के पीछे चले गए। इस तरह इनकी सारी पोल पट्टी खुल गई। तो इससे सबक यही मिलता है कि अपराध करके कोई बच नहीं सकता, चाहे जितना शातिरपने से अपराध को अंजाम दे।